इंडिया वर्सेस पाकिस्तान तैयारी उसकी है। मैन टू मैन अगर आप देखें, इंडिया जबरदस्त टीम है, लेकिन पाकिस्तान के पास एबिलिटी है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान के दो नए लड़कों ने आके जो रन्स बनाए, मोहम्मद रिजवान ने जो बैटिंग की है, इफ्तिकार नीचे आके जो बैटिंग करते हैं, वो कहीं पाकिस्तान की कमजोरी को थोड़ा सा बेहतर करती है, यानी कि ताकत तो नहीं मैं कहूंगा, लेकिन थोड़ा सा उसको टेपर करती है। अभी भी उनकी दिक्कत है इमाम, उनकी दिक्कत है बाबर, लेकिन ये ना भूलें कि बाबर आजम वर्ल्ड क्लास प्लेयर, उनके दो फेलियर्स हो गए हैं और बड़ा प्लेयर ज्यादा देर खामोश नहीं रहता। इंडिया वर्सेस पाकिस्तान, अफगान अहमदाबाद में मुकाबला, बाबर भी इस बात को जानते हैं कि अगर पाकिस्तान उस मैच में अच्छा करता है, अगर वो अपसेट करता है इंडिया को, मैं उसको अपसेट मानूंगा, तो भाई फिर उनका वर्ल्ड कप कैंपेन जो है उसको व्हील्स मिल जाते हैं। लेकिन जिस तरह भारत खेल रहा है, स्पेशली पिछले एक महीने में जो भारत ने प्रोग्रेस किया है, फिल इन the blanks सारे ठीक ठाक कर लिए हैं, ये सब जानते हैं कि भाई जो मर्जी आप कहें, आप तैयारी कर रहे हैं ना सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि आगे आने वाले मैचों की भी। लेकिन पाकिस्तान को दिक्कत यह है कि शाहीन अफरीदी ने अभी तक वो बॉल नहीं डाला है। यस, जब आपके पास तजुर्बा हो, जब आपके पास एबिलिटी हो, एक अच्छा मैच, दो अच्छी गेंदें, ये हम भी जानते हैं कि भारत की दिक्कत, रोहित शर्मा की दिक्कत है नया गेंद। और मेरा यह मानना है कि अगर रोहित शर्मा पाकिस्तान के खिलाफ चार छह ओवर सर्वाइव कर गए तो फिर फैंटी वहां पे लगेगी लगेगी। क्यों? क्यों? क्योंकि नया गेंद जब होता है, जो बॉल अंदर आता है, भले वो राइट आर्म सीमर का हो या लेफ्ट आर्म का हो, उनका पैर शुरू में इतना चलता नहीं है, आ, वो रिस्क रहता है। अगर वो नया गेंद, जैसे मैंने कहा, चार छह ओवर सर्वाइव करते हैं तो भाई उसके बाद रोहित को रोकना भी मुश्किल होता है। फिर क्या है ना, पाकिस्तान भी दो मैच जीता है, इंडिया भी दो मैच जीता है, दोनों आमने सामने होंगे तो आपको मालूम होता है कि यार इनिशियल आधा घंटा जो है मैच का वही कंट्रोल करना है। तो भारत और पाकिस्तान की तैयारी है, भारत और पाकिस्तान की तैयारी है, भारत और पाकिस्तान की हमारी भी तैयारी है, दोनों टीमों ने तैयारी भी की है। रिजवान ने भी उस, उस दिन बड़ी अच्छी बैटिंग की। और रॉबिन, यही पाकिस्तान के मैच में भी अब देखिए, अब जो भी है, अब तो हम चौदह तारीख की ही तैयारी है ना, तो वहां पर शाहीन शाह अफरीदी हैं, हसन अली नया बॉल डालेंगे। और रोहित की दिक्कत है जो गेंद अंदर आती है शुरू शुरू में आ, वो पैर छोटा निकलता है। मैं वही सोच रहा था कि चार दोपहर को ओवर खेलते हैं अगर आप, तो चार, जहां पर गेंद दोनों दोनों एंड से दो दो ओवर स्विंग होगा। और
दोस्तों, cricket world cup 2023 का अब तक का सबसे बड़ा टाकरा आज अहमदाबाद के cricket स्टेडियम में खेला जाएगा। इस मैच में पाकिस्तान और भारत की टीमें आपस में टकराएंगी और इस मैच के बारे में कहा जा रहा है कि ये मैच cricket की तारीख का सबसे बड़ा मैच होगा। पाकिस्तान की जानिब से बाबर आजम और भारत की जानिब से रोहित शर्मा अपनी टीम के साथ एक दूसरे के ऊपर यलगार करने के लिए तैयार हैं। याद रहे कि ये मैच सिर्फ एक cricket मैच नहीं है, बल्कि ये दो मुल्कों या दो टीमों के दरमियान एक बड़ा टाकरा है, जिसका शिद्दत से इंतज़ार न सिर्फ पाकिस्तान और भारत के शायकीन को है, बल्कि पूरी दुनिया के शायकीन इस मैच का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान और भारत के बीच मैच हमेशा से ही तवज्जो का मरकज़ रहा है। हर जानिब ही तबसरों और तजज़ियों का बाज़ार सरगर्म नज़र आता है। पाकिस्तान की जानिब से पाकिस्तान के साबिक क्रिकेटर्स और भारत की जानिब से भारत के साबिक क्रिकेटर्स एक दूसरे के साथ टेलीविज़न पर बहस व मुबासरा करते नज़र आते हैं। इस मैच की टिकटें बहुत पहले से ही फ़रोख्त हो चुकी हैं और हमेशा की तरह पाकिस्तान भारत के इस मैच में हमें हाउसफुल देखने को मिलेगा। आप यूँ कह सकते हैं कि हमें तिल धरने की भी जगह नहीं मिलेगी। भारतीय तजज़िया निगार विक्रांत गुप्ता ने Sports Tak में बात करते हुए ये बताया कि इस बात में तो कोई शक नहीं कि अगर नंबर्स में देखा जाए तो भारतीय टीम पाकिस्तान की टीम से बहुत ज़्यादा मजबूत नज़र आती है, मगर इस बात में भी कोई शक नहीं कि पाकिस्तान के पास इतना पोटेंशियल मौजूद है कि वो पलट कर वार कर सकती है। उनका कहना था कि शाहीन शाह अफरीदी की खामोशी एक बड़े तूफ़ान का पेश खैमा साबित हो सकती है। शाहीन शाह अफरीदी पलट कर दोबारा वार कर सकते हैं और शाहीन शाह अफरीदी का एक रोब और दबदबा इंडियन बैटिंग लाइनअप पर हमें वाज़ेह तौर पर नज़र आता है। मगर इस मैच में क्या होने वाला है और इस मैच में क्या सूरत हाल होगी, ये तो हमें मैच शुरू होने के बाद ही पता चलेगा। मगर एक बात तो तय है कि हमें एक अच्छा मैच देखने को मिलेगा।